पाकिस्तान अधिकरत कश्मीर में सर्जिकल स्ट्राइक का नंबर किसी भी वक्त लग सकता है और इसकी तैयारी समझने के लिए आपको टेरर कैम पर एक्स्क्लूजिव रिपोर्ट देखनी चाहिए मुजफराबाद से कोटली और नीलम घाटी से लेकर एक एक कैम की पूरी जानकारी इस वक्त हमारे पास मौजूद है और इसकी पूरी डीटेल सेना को भी दी जा चुकी है देखिए एलोसी और पियोकिस इंटेलिजेंस से एकदम लेटेस्ट इनफॉर्मेशन मिली है पाकिस्तान आतंकियों के कई ग्रुप तैयार कर रहा है इसके लिए पाकिस्तान की ट्रेनिंग कैम्प काईट क्लास्टर में आक्टिव है रिपोर्ट है कि पाकिस्तान की सेना ने सभी लॉंच पैड एलोसी के आसपास तैयार कर दिये है न्यूज एटीन को मिली जानकारी के मताबिक ये लॉंच पैड एलोसी से कुछ किलोमेटर की दूरी पर है ताकि गुस्पैट में ज्यादा वक्त ना लगे एक्सक्लूजिव रिपोर्ट ये है कि पी ओके के नकियाल कैम्प में एक सीक्रिक मीटिंग हुई इस मीटिंग में पाकिस्तान की खफ़य एजेंसिया इसाई का मेजर हमजार शामिल हुआ इस मीटिंग में कोटली कैम्प से लशकर का कमांडर वलीद खान भी मौजूद था साथ में एक और आतंकी रफीग नाई और सुल्तान भी शामिल हुआ मीटिंग में तैव हुआ के कश्मीर के अंदर आत्म खाती हमले किये जाएंगे जब कि एलोसी के आसपास फॉवर्ड पोस्ट पर बॉर्डर एक्शन टीम यानि बैट हमले करेंगे इसके लिए उन्हें चीन से मिले नाइट विजन गॉगल्स भी दिये जाएंगे आतंक बादियों के ये क्लस्टर मन्चेरा में है मुझप़राबाद में है, कोटी में है और मुरीदके के साथ बहावलबुर में है मन्चेरा पाकिस्तान में हैं और यहाँ बाला कौ गढडी हभी बॉल्ला और पतरासी में टेरर कैम्ट है मुजफराबाद P.O.K. में है और यहाँ चेला बंदी सवाई नाला, मुसकरा, अकसा और दुलाई नाला में टेरर कैम्प है कोटली भी P.O.K. में है, कुलपूर, सेंसा, बराली और दुंगी में आतंकवादियों को ट्रेनिंग मिल रही है अनंद नाग में हुया आतंकी हमले के पीछे उनी आतंकियों का हाथ बताया गया है, जो पुंच में हुए हमले में शामिल थी तब पांच सेनिकों की जान गई थी, आतंकियों के उसी मॉड्यूल ने अनंद नाग में हुए हमले को अंजाम दिया है रिपोर्ट है कि इस हमले की जिम्मेदारी आतंकी संगठन TRF ने ली है यानि दे रिजिस्टेंट फ्रंट इसका ये ग्रुप चे महीने से जमु कश्मीर में आक्टिव है लेकिन नए अटैक में जो आतंकी शामिल रहे उनमें जैश से लेकर लशकर और हिच्पुल का कैडर आ रूटना चाहता है क्योंकि बैनर चाहे TRF का हो लेकिन इस आतंकी ग्रुप में जैश लशकर और हिच्पुल के ही आतंक की शामिल है बस अब हम लोगों को नया चेहरा देनी की कोशिश है इन सब की ट्रेनिंग P.O.K. में ही चल रही है और अब ये अलग-अलग रूट से ल K.O.C. को लंग कर भारत में आतंक फैलाना चाहते हैं गुस्पैट कराने पर है पाकिस्तान की तरफ गुस्पैट की कोशेश हमेशा होती रहती है क्योंकि कश्मीर के अंदर आतंक्यों को मदद चाही उनको इस वक्त असलेह से लेकर बाकी सपोर्ट नहीं मिल पा रही है नीलम-घाटी और नीलम-घाटी के आसपास ऐसा इलाका ह जहां एल-उसी पर भारत और पाकिस्तान की पोस्ट की बीच की दूरी कई जगहा सौ मीटर भी नहीं रह जाती है यहां भारत और पाकिस्तान की फॉट एक दूसरे की आंखों में आंखे डाल कर देखती है कूपवड़ा और पारा मूला में एल-उसी के पास ऐसे इलाके हैं जहां किशन गंगा नदी गुजरती है इस नदी को पाकिस्तान में नीलम कहा जाता है यहीं नदी है जिसे पार करके आतंगवादी भारत में दाखिल हो जाते हैं ऐसी रिपोर्टस बराबर मिल रही है कि ट्रेनिंग कैंपों की लोकेशन लगातार बदली जा रही है पाकिस्तान अब आतंग वादियों को ऐसे केंपों में ट्रेनिंग दे रहा है जिनको एक जगह से दूसरी जगह जल्द ट्रान्सफ़र किया जा सके पीयोके के हाजीरा में एक बड़ा आतंकी कैम्प है और यहाँ पाकिस्तानी सैनका ब्रिगेड हिट कौर्टर भी है इसलिए इस कैम्प में आतंक्यों की ट्रेनिंग पाकिस्तान की सैनके बड़े अफसरों की देखरेक में होती है इसके अलावा वही नीलम घाटी के पास पीयोके में काली घाटी इलाके में भी टेरर कैम्प आक्टिव है न्यूजएटिन को मिली इंफर्मेशन के मुताबिक नीलम वैली के आसपास जितने भी टेरिस्ट कैम्प है वहाँ पर पाकिस्तान के पंजाब सुबेसे आतंकी लाइ गए है Ayanda इन आतंकियों में को चो कोा आत्मगाती हमला करणे के लिए भी तयार किया गया है कि खबर है कि पाकिस्तानी आर्मी आतंक बादिएं के लिए बंकर बना रही है इसमें अंडर ग्राउंड बंकर भी है क्योंकि पाकिस्तान को डर सता रहा है कि शेलिंग के बाद अगर भारती एसेना जवाबी कारवाई करती है तो ये आतम की सस्ती मौत नमारे जान इसलिए लशकर और जैश के बड़े कमांडरों की देखरेंग में ये कैम्प 24 सो घंटे अलर्ट रहते हैं लशकर इन कैम्पों में अल बर्फ ग्रुप के नाम से काम कर रहा है जबकि जैश अल उमर मुझाहिदिन ग्रुप के नाम से अक्टिव है अक्तूबर के बाद उत्तरी कश्मीर में बर्फ किरना शुरू हो जाएगी और फिर ज्यादतर इलाके बर्फ से ढख जाएंगी ऐसे म में पाकिस्तान के पालेप उसे देह्शत गर्दों के लिए घुसपैट आसान नहीं होगी यही वजा है कि पाकिस्तान चाहता है कि बर्फ बारी से पहले ज्यादा से ज्यादा आतंकियों को एल उसी के इस पार भेज दे यह वो इलाका है जो दिसंबर से माई तक बर्फ से रहता है इसलिए पाकिस्तान की कोशिश होगी कि वो बर्फ गरने से पहले ज्यादा से ज्यादा आतंक वादियों की भारत में घुसपैट करा दे पाकिस्तान अपनी तरफ से काफी कोशिश कर रहा है फॉरेंट टेरिस को यहां बेढ़ने के लिए ताकि हमारे जो भीतरी हा हैं उसमें किसी प्रकार की वो रुकावट पैदा कर सके क्योंकि जो हमारी उन्नत ही हो रही है जम्मू कश्मीर में अगर आप देखें 2022 में 1.88 क्रोर यहां पर हमारे पास टूरिस्ट आये थे इस साल जो हमारा कोशिश है कि 2.25 क्रोर तक्रीबन टूरिस्ट आने का हमारा सो आतंकवादी काई किलोमेटर पहाड़ों को बार करते हुए बस्पैट करते हैं नदियों और नालों के बीच से होते हुए जंगलों से गुजरते हुए वो भारत के हिस्से वाले कश्मीर में दाखिल हो जाते हैं लेकिन इनकी लॉंचिंग पाकिस्तान के कबजे वाले कश् पहला कोर्स तीन महीने का है जिसमें आतंकवादियों को एडवांस कॉमबेट ट्रेनिंग दी जाती है उनको एके 47 जैसे कुछ छोटे हथियार चलाना सिखाया जाता है दूसरे कोर्स में उन्हें कमांडो ट्रेनिंग दी जाती है जंगलों में जिंदा रहना और जीपियस और पायरलेस जैसी कई तरह के तक्निकी ट्रेनिंग दी जाती है पाकिस्तान के कमांडो दस्ते यानि की SSG को इस वक्त एक बड़ा मिशन दिया गया है मिशन है भारत में आतंक्यों की घुसपैट कराना और घुसपैट के वक्त आतंक्यों को कवर फायर देना इसके लिए ब तकी रात को घुसपैट आसानी से की जा सके खुफिया सूत्रों के मताबिक पाकिस्तान के SSG कमांडो ग्रुप को 2021 और 2022 में कई हमलों से पहले एक्टिव किया गया था इस वक्त एलोसी पर चप्पे चप्पे पर भारत की फौच तैनात लेहाज़ा भारती एस सेना की पूरी घाटी पर नज़र रहती लेकिन यहां जंगलों में खिरे कई ऐसे इसे इलाकें जहां ना बाड लगाना आसान ना ही निग्रान कई लाकें ऐसे हैं जहां निग्रानी रखने के लिए एक बटालियन भी कम पड़ती है एलोसी के उस पार ये वही लाकें हैं जहां बिलों में छिपकर पाकिस्तान के देह्शत गर्दों की तोलिया घुसपैट की ताक में रहती है एक दरहा से पाकिस्तानी आर्मी बेनकाप हो गई है ये पकता रिपोर्ट बताती है कि भारत के पास पाकिस्तान की प्लैन की पूरी रिपोर्ट है उकारा से लेकर मुझफवराबाद तब आतंग वादिय कार खानों की पूरी लिस्ट तैयार हो रही इस वक्त सेना के पास पाकिस्तान, टेरर इंट्रा स्ट्रक्चर और आईएसाई के बैक अप की पूरी रिपोर्ट लशकर जैसे आतंकी संगठनों में लड़के कैसे भरती के जाते हैं नौजवानों और बेरोसकारों को कैसे कॉंटक्ट किया जाता है आईएसाई और लशकर की मूडस और परेंडाई क्या है भरती के बाद लड़कों को कहां भेजा जाता है कहां और किस तरह की ट्रेनिंग दी जाती है ट्रेनिंग कौन देता है माइन वाश कैसे होता है और फिर हत्यारों के साथ उन्हें किस रास्ते भारत भेजा जाता है जाहिर है सब कुछ पाकिस्तान से हैंडल किया जा रहा है इस वक्त आतंकियों को घुसपैट के साथ जो हत्यार पहुँचाए जा रहे है उसके लिए करीब 300 राइफल और बागी छोटे हत्यार ड्रून के रास्ते पहुचाए जानी की रिपोर्ट इस वक्त सर्दियों से पहले घुसपैट की बड़ी कोशिश लगातार जारी रहेगी इसमें कोई शक नहीं ताकि बर्त पेघलने तक इतने आतंकी और हत्यार घाटी में पहुचा दिये जाए जो कई महीनों तक आतंकवाद को एक्टिव रखने का काम पूरा कर सकें